कढ़ी चावल तो हर किसी को पसंद होता है और कढ़ी बनाना इतना भी मुश्किल का काम नहीं है और बहुत टेस्टी लगता है। चलिए ये हेल्दी सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है ग्राइंडर जार, उसमें हम डाल रहे हैं बेसन। तो आज की ये curry recipe बिल्कुल भी लेंदी नहीं होने वाली है, बहुत ही शॉर्टकट तरीके से झटपट अंदाज में आप यह कढ़ी बना के तैयार कर सकेंगे और बहुत स्वादिष्ट लगेगा। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच के अप्रॉक्स यहाँ पे बेसन डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पे डाल रहे हैं दही। दही जो है वो हल्की सी अगर खट्टी रहेगी तो आपकी कढ़ी और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसन के डबल मैंने यहाँ पे दही भी डाल दिया है। और अब इसमें क्या करना है कि हम हल्का सा पानी डाल के इसे अच्छे से हम चला लेंगे। तो अगर आप इस तरीके से कढ़ी को बनाते हैं तो बहुत ही झटपट और कम समय लेती है बनने में और बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है। यहाँ पे अब हम इसे निकालेंगे एक बड़े से बर्तन में और अब यहाँ पे चला जाएगा पानी। यहाँ पे मैं दो गिलास के लगभग यहाँ पे पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी का इस्तेमाल अभी और भी होगा इसमें, लेकिन सारे पानी हम एक साथ ही यहाँ पे नहीं डालेंगे और पानी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे पतला सा घोल तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे चला जाएगा कुछ मसाले। सबसे पहले हम यहाँ पे डाल दे रहे हैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। यहाँ पे एक चम्मच आप धनिया पाउडर का इस्तेमाल करना। फिर चला जाएगा यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। कढ़ी में लाल मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता है तो इसका भी आप ध्यान रखना, या फिर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इस सभी मसालों को इस कढ़ी में हमें अच्छी तरीके से मिला देना है और यहाँ पे अब हम मिलाने के बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ कढ़ाई में मैंने ले लिया है सरसों का तेल। तेल जैसे यहाँ पे बढ़िया तरीके से गर्म हो जाए फिर आप यहाँ पे डाल देना दो तेज पत्ते, हाफ स्पून डाल देना यहाँ पे जीरा, हाफ स्पून चला जाएगा सौंफ, हाफ स्पून राई और ये सब जैसे चटक जाए फिर आप यहाँ पे डाल देना थोड़ा सा हींग। हींग डालना बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अब जाएगा यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्ची जिसे कि मैंने यहाँ पे तोड़ के डाल दिया है। और ये सारी चीज़ें जैसे ही बढ़िया तरीके से चटक वटक जाए फिर आप यहाँ पे डाल देना करी पत्ते। करी पत्ते कढ़ी में जब ना जाए तो तब तक कढ़ी का मज़ा ही नहीं आता। तो यहाँ पे आप पाँच से छः करी पत्ते डाल देना। ये जैसी बढ़िया तरीके से चटक वटक जाए फिर आप यहाँ पे डाल देना तैयार किए हुए कढ़ी। तो अब इस कढ़ी में चला जाएगा पानी। यहाँ पे हम तीन गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे पानी डालने के बाद इसे बढ़िया तरीके से हम मिलाएंगे। तो ये बहुत ही हेल्दी लंच है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे आप चावल, रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। और अगर आपको कढ़ी बड़ी खानी है तो ऊपर आइकन पे आप क्लिक कीजिए, या फिर मैंने एंड स्क्रीन में भी लगा दिया है तो वहाँ से आप देख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बिना सुरा के बहुत ही सॉफ्ट बड़ी बन के तैयार होती है। और अब कढ़ी में हमें लाना है बॉयल, तो इसे आप कंटिन्यू स्टर करते रहिए। अगर आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो बेसन तली में जाके बैठ जाएगा और आपकी कढ़ी जो है वो हल्की सी जल सकती है। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल भी ना करें, इसे आप कंटिन्यू स्टर करते रहें। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे नमक। नमक जाएगा स्वाद के अनुसार और नमक आप तभी डालना जब आपकी कढ़ी में बॉयल आना स्टार्ट हो चुका हो। तो यहाँ पे नमक डालने के बाद अब इसे बढ़िया तरीके से हमें बॉयल कर लेना है। तो यहाँ पे आप नमक डालने के बाद बस आप इसे पाँच से छः मिनट तक कंटिन्यू स्टर करते हुए आप इसे बॉयल करते रहिए और कढ़ी को हम बहुत ज़्यादा भी कुक नहीं करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा अगर आप कुक करेंगे तो यहाँ पे दही फटने के चांसेस हो जाते हैं, तो इसीलिए कढ़ी को भी आप बहुत ज़्यादा नहीं उबाल सकते हैं। तो बस इसे आप पाँच से छः मिनट तक आप कंटिन्यू इसमें बॉयल आने दीजिए और जैसे ही आपको लगे कि यहाँ पे बढ़िया तरीके से हमारी कढ़ी जो है वो बॉयल हो चुकी है, फिर हम कर देंगे गैस की फ्लेम ऑफ। तो ये लो जी, फाइनली हमारी कढ़ी बनके तो तैयार हो चुकी है, लेकिन इसमें लगाएंगे हम एक और ट्विस्ट। यहाँ पे लगाएंगे हम तड़का। लेकिन अगर आप चाहें तो इसे सिंपल भी खा सकते हैं, लेकिन तड़का लगा के ये और भी ज़्यादा यमी हो जाता है। तो चलिए लगाते हैं इसका फटाफट हम तड़का।
तो यहाँ।
यहाँ पे मैंने ले लिया है तड़का पैन। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाए आप उसमें यहाँ पे डाल देना दो साबुत लाल मिर्च, जिसे मैंने तोड़ा नहीं है, ऐसे ही बस डाल दिया है। और इसे आप हल्का सा बस फ्राई करके आप इसे बाहर निकाल लेना। फिर इस तेल में चला जाएगा कश्मीरी लाल मिर्ची। जब कोई मेहमान आए ना तो आप इस तरीके से तड़के वाले उन्हें ये कढ़ी खिलाना, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये लो फाइनली अब इस कढ़ी में तड़के भी लग चुकी है और फाइनली बन के तैयार भी हो चुकी है। तो ऊपर से हम यहाँ पे डाल देंगे दो साबुत लाल मिर्ची, एक कड़ी पत्ता और ये लो जी फाइनली आपकी कढ़ी बन के तैयार है। अब इसे आप चावल के साथ खाइए, रोटी पराठा पूरी किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा यम्मी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा खाना है ये। तो इसे आप ज़रूर एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ। और कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ कर देना। मिलूंगी फिर से नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।